Hey guys, this is Om and welcome to Civil Raja, your gateway to future. So guys, आज का जो सेशन है इसमें हम लोग बात करने वाले हैं कि एक G plus two residential cum commercial building को किस तरीके से STAAD Pro में design करते हैं। तो चलिए मैं ले चलता हूं आपको अपने स्क्रीन के ऊपर और सबसे पहले हम लोग देखते हैं इसके बीम कॉलम लेआउट को। तो किस तरीके से बीम कॉलम लेआउट बनाया जाता है ये मैंने ऑलरेडी अपने यूट्यूब चैनल civil Raja पे अपलोड कर दिया है। तो गाइज अगर आपको वो सीखना है तो आप जाके चैनल पे वो वीडियो देख सकते हैं। उस वीडियो के लिंक मैं यहाँ कहीं इस वीडियो के टैग्स में डाल दूंगा या फिर आप उसको सिंपली जाके प्लेलिस्ट से भी देख सकते हैं। एंड नेक्स्ट जो है वो है कि किस तरीके से इसका कोऑर्डिनेट जो है वो STAAD Pro का के लिए हम लोग मार्क करते हैं अपने एक्सेल में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि बीम कॉलम लेआउट के जितने भी कोऑर्डिनेट्स हैं वो भी यहाँ पे मार्क किए जा चुके हैं। तो गाइज आज का जो सेशन है ये होगा STAAD Pro में डिजाइनिंग के ऊपर। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप इस वीडियो को Like कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिएगा। हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरीके की काफी सारी इंफॉर्मेटिव वीडियोज मैं अपने चैनल पे रेगुलरली अपलोड करता रहता हूँ। चलिए अब चलते हैं अपने STAAD Pro पे। तो गाइज ये रहा मेरा STAAD Pro का स्क्रीन और सबसे पहले हम लोग यहाँ पे अपने फाइल नेम को असाइन कर देते हैं, जो कि इस केस में हो गया है G plus two residential cum commercial building का। तो इस बिल्डिंग की कंप्लीट जो प्लानिंग है वो तो मैंने अपने चैनल पे ऑलरेडी अपलोड कर चुकी है, अगर आपने नहीं देखा है तो आप वहां से जाके देख सकते हो। उसके बाद हम लोग जो जॉब की इंफॉर्मेशन है वो फिल कर देंगे, जैसे कि मेरा प्रोजेक्ट 31 होने वाला है, डिवीजन 1 है, क्लाइंट का नाम लिख देना है, जॉब नेम लिख देना है, इंजीनियर का नाम लिख देना है, जो कि इस केस में है इंजीनियर Om Shiv Raja Babu यानी कि मैं। और अगर आपको मेरी प्रोफेशनल training को ज्वाइन करना है या फिर अपने बिल्डिंग का design करवाना है या प्लानिंग करवानी है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर जो है वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा और नंबर है eight four three three two four eight eight six four. अब बार बार मैं एक ही चीजों को नहीं दोहराऊंगा, मैं सिंपली जो जो स्टेप्स यहाँ पे इंपॉर्टेंट है उन सारी स्टेप्स के बारे में बात करने वाला हूँ। जैसे कि नोट्स को कॉपी करने के बाद हम लोग नोट सेक्शन में पेस्ट कर देते हैं। उसके बाद हम लोग पहले तो ग्राउंड फ्लोर के नोट्स को ले लेते हैं, यानी कि प्लिंथ बीम के लेवल का जो नोट्स है उसको लेंगे, टॉप व्यू में जाएंगे और यहाँ जाने के बाद हम लोग उसको रिपीट करेंगे, जो कि ट्रांजिशनल रिपीट के थ्रू होगा। और उसमें लिंक स्टेप्स की हेल्प के से हम लोग अपना जो नीचे के तरफ के कॉलम्स है उसको ड्रॉ कर लेंगे और उसी तरीके से फिर सेम प्रोसेस का यूज करते हुए, यानी कि ट्रांजिशनल रिपीट का ही यूज करके हम लोग बाकी सारे कॉलम्स को भी ड्रॉ कर लेंगे। ओके, तो ट्रांसलेशनल रिपीट से क्या फायदा हो जाता है कि हम लोग को एक एक लाइक कॉलम को नोड टू नोड कनेक्ट नहीं करना पड़ता, जिससे कि एक्यूरेसी काफी बढ़ जाती है। तो कहाँ पे लिंक स्टेप्स का यूज करना है, कहाँ पे नहीं करना है, यही बेसिक ट्रिक होता है STAAD Pro में काम करने का, और वो आपको एक्सपीरियंस के थ्रू ही आता है। उसके बाद आप देख सकते हो कि मैं आ गया हूँ अपने फर्स्ट फ्लोर पे और यहाँ पे मैं बीम्स को कनेक्ट करना मैंने स्टार्ट कर दिया है।
बीम को कनेक्ट करने का तरीका वही पुराना रहेगा जो कि हमारे लिए एक्यूरेट भी रहता है, और वो है लेफ्ट टू राइट चाहिएगा और बॉटम टू टॉप। तो इस तरीके से आपको ड्रॉ करने से फायदा क्या हो जाता है कि आपकी एक्यूरेसी मेंटेन रहेगी और आपको ये पता रहेगा कि किसी भी बीम का स्टार्ट पोजीशन किधर है और एंड पोजीशन किधर है। ये आपको काम देगा जब आपको मोमेंट रिलीज करना होता है। अगर सेकेंडरी बीम में आप मोमेंट रिलीज करना चाहते हो तो वहां पे आपको स्टार्ट और एंड पोजीशंस का पता होता है, तो वहां पे आपके कमांड्स में आपको काफी ज्यादा हेल्प मिल जाती है। ओके, तो अगर आप इसको दूसरे तरीके से ड्रॉ करोगे तो हो सकता है कि कहीं एरर्स आने के चांसेज हो, कोई बीम मिस आउट हो जाए। और मिस आउट कैसे होता है, नोट्स है लेकिन बीम वहां पे ड्रॉ नहीं हुआ है, यही एक तरीका है बीम के मिस आउट होने का। तो उस तरीके को भी हम लोग अवॉइड करते हैं। अब अगर आपने मेरे बीम कॉलम लेआउट को आ, की वीडियो को अच्छे से देखा है तो आपको यहाँ पे पता चल रहा होगा कि कौन से बीम का सिग्निफिकेंस यहाँ पे क्या है। तो पहले आप उस वीडियो को देख लीजिएगा, उसके बाद यहाँ पे modelling पे आइएगा तो ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। और अगर आप सिर्फ staad Pro के स्टेप्स को सीखना चाहते हैं तो आपके लिए ये वीडियो इनफ है। यहाँ पे आपने देखा कि मैंने कैलकुलेट किया कि 8 फीट के हाइट के लिए मुझे मीटर में कन्वर्ट करने पे 2.4 मीटर आ रहा है, तो मैंने यहाँ पे ट्रांसलेशनल रिपीट किया है बस उतने ही पोर्शन के लिए। अभी आ जाते हैं अपने हाँ लाइक पर्टिकुलर जोन में, जहाँ की हम लोग को ऐड क्या करना है, स्लैब को ऐड करना है। तो यहाँ पे स्टार सॉरी staad Pro में हम लोग स्टेयर केस के पोर्शन को छोड़ के जहां जहां भी लाइक बीम्स है वहां पे हम लोग स्लैब दे देंगे, यानी कि चार साइड्स हम लोग को बस यहाँ पे ड्रॉ करने होते हैं और हमारा स्लैब जो है ऑटोमेटिकली ड्रॉ हो जाता है। 3d view में ये आपको और अच्छे से क्लियरली दिखेगा। और यहाँ पे बीम्स मैंने सिलेक्ट करके रखे हुए हैं, तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा देखने में अजीब लग रहा होगा, लेकिन जैसे ही मैं यहाँ पे स्लैब्स को सिलेक्ट करना स्टार्ट करूंगा आपको समझ में आ जाएगा कि स्लैब कहाँ कहाँ पे हुए हैं। और जहां पे भी मेरे सिमिलर स्लैब्स आने वाले हैं ऊपर के फ्लोर पे, वहां पे मैं सिंपली इसको कॉपी पेस्ट कर दूंगा। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे सारे जगह पे मेरा स्लैब जो है वो पेस्ट हो चुका है। अब मैं वापस से इस पर्टिकुलर बीम के लेवल में आऊंगा और दो पोर्शन से मैंने स्लैब नहीं ड्रॉ किया था क्योंकि वहां पे सेकेंडरी बीम्स हैं और यहाँ पे उन सेकेंडरी बीम्स को ध्यान में रखते हुए ही मुझे अपने स्लैब को ड्रॉ करना था, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे स्लैब ड्रॉ कर लिया है। उसके बाद हम लोग हेडरूम के ऊपर का भी स्लैब ड्रॉ कर लेंगे। आप देख सकते हो कि यहाँ पे सब जगह पे स्लैब ड्रॉ हो चुका है। नेक्स्ट हम लोग का क्या होता है कि जैसे हम लोग की modelling कंप्लीट हो जाती है, हम लोग आ जाते हैं अपने प्रॉपर्टीज के सेक्शन में, जहां पे हम लोग एक एक करके सारी प्रॉपर्टीज को डिफाइन करते हैं। तो प्रॉपर्टीज डिफाइन करने के लिए पहले कॉलम की प्रॉपर्टी डिफाइन करता हूं मैं, क्योंकि ये सीक्वेंस ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है कि आपको इसी सीक्वेंस में काम करना है, लेकिन इस सीक्वेंस में मैं हमेशा से काम करता हूं तो मुझे याद रहता है कि कौन सी प्रॉपर्टी किसके लिए बिलोंग करती है, क्योंकि यहाँ पे नाम लिखने वाला ऑप्शन तो आता नहीं है कि हर एक को रिनेम करके मैं उसकी प्रॉपर्टी लिख सकूं, तो मैं इसी तरीके से काम करता हूँ। तो बीम एंड कॉलम्स की प्रॉपर्टी को मैंने यहाँ पे डिफाइन कर दिया है। अब मुझे क्या करना है, असाइन करना है। तो हर पर्टिकुलर लेवल पे मुझे बस अपना लाइक बीम्स को सिलेक्ट कर देना है और उसके अकॉर्डिंग मुझे ये सब असाइन कर देना है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, beams parallel to X and beams parallel to Z की हेल्प से मैं सिंपली अपने बीम्स को सिलेक्ट कर सकता हूँ, या फिर मैं ऐसे फ्रंट व्यू में जाके वहाँ पे बीम्स को सिलेक्ट करके इन सारी प्रॉपर्टीज को वहाँ पे असाइन कर सकता हूँ। आप टेंशन मत लीजिएगा अगर आपके पास कोई भी गलत प्रॉपर्टी असाइन हो गई हो तो, क्योंकि वो प्रॉपर्टी का जो असाइनमेंट है वो कभी भी चेंज किया जा सकता है और उससे कोई एरर या वार्निंग नहीं आती है। ओके, आपका वार्निंग तभी आता है जब आपका बीम वगैरह फेल हो रहा हो और एरर आ गया, अगर आपके कमांड का सीक्वेंस कभी गड़बड़ हो गया हो या फिर कुछ आपने मिस कर दिया हो, कुछ मिसिंग प्रॉपर्टीज आ गई हो, तो ये सारी चीजों में ही आपका एरर्स एंड वार्निंग्स आता है। जैसे कि अभी मैंने देखा कि ये एक जी प्लस टू का बिल्डिंग था, लेकिन यहाँ पे मैंने जी प्लस वन पे ही मॉडल कर दिया है। तो मुझे सिंपली अपने एक मॉडल को रेप्लिकेट करना होगा और इसी को पिक करके मुझे ऊपर की तरफ ले जाना है। तो मैं क्या करूंगा, सिंपली इस पूरे फ्लोर को सिलेक्ट कर दूंगा एंड ट्रांसलेशनल रिपीट की हेल्प से मैं इसको रिपीट भी कर सकता हूँ, वो कोई इशू की बात नहीं है। बस यहाँ पे मुझे लिंक स्टेप को नहीं करना है क्योंकि मैंने कॉलम्स को भी सिलेक्ट किया हुआ है। अभी आप देख सकते हो कि यहाँ पे मेरे स्लैब वाला जो पोर्शन है ना, तो स्लैब कॉपी नहीं होता। अगेन ट्रांसलेशनल रिपीट की मदद से मैं उसमें स्लैब को कॉपी कर लूंगा। आप सिंपली कॉपी कमांड का भी यूज कर सकते हो, that is not an issue. और यहाँ पे जो मेरा जो स्टेयरकेस का हेडरूम था उसको बनाना है, तो वहां पे मैं सिंपली, अ, लाइक, अ, जैसा बेसिक मेथड होता है उसकी हेल्प से अपना हेडरूम का पोर्शन बना लूंगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि प्रॉपर्टी असाइन करने के लिए मैंने बीम को सिलेक्ट किया है और सिंपली मैंने इन चारों बीम्स के लिए अपना क्या कर दिया है, 10 इंच बाई 10 इंच का क्रॉस सेक्शन, यानी कि 250 एम एम बाई 250 एम एम का क्रॉस सेक्शन असाइन कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे मैं चाहूँ तो प्लेट कर्सर की हेल्प से भी यहाँ पे प्रॉपर्टी असाइन कर सकता हूँ, या फिर प्लेट्स जब असाइन करने होते हैं वहां पे सिंपली आप प्लेट को सिलेक्ट कीजिए और असाइन टू व्यू कर दीजिए। जहां जहां आपके प्लेट्स होंगे वहां पे सेम चीजें असाइन हो जाएंगी। अभी आप एक नजर यहाँ पे डाल लीजिए, सो that, अ, अगर आपने बीम कॉलम वाला वीडियो नहीं देखा है तो यहाँ से आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके से हमारा बीम का अरेंजमेंट होने वाला था। तो ये था हमारा आर्किटेक्चरल प्लान एंड, uh, उसके बीम लेआउट्स अभी आपने देखे। उसके बाद आ जाते हैं मटेरियल्स में, कुछ नहीं करना है। स्पेसिफिकेशंस में अगर आप चाहो तो, अ, लाइक, अ, रिडक्शन करना चाहते हो वैल्यूज को, लाइक कॉलम की, अ, में 0.7 का रिडक्शन देना चाहते हो एंड, अ, बीम में 0.35 का रिडक्शन देना चाहते हो, तो वो सब आप कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे कोई रिडक्शन फैक्टर मैं नहीं डालने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पे अर्थक्वेक जोन 4 होने के बावजूद भी कभी अर्थक्वेक की हिस्ट्री वैसी रही नहीं है कि मुझे हर जगह पे रिडक्शंस देना पड़े, यानी कि इसकी स्ट्रेंथ का रिडक्शन करना पड़े। तो इसलिए मैं यहाँ पे स्पेसिफिकेशंस में कुछ नहीं डाल रहा हूँ। अदरवाइज जब मुझे जोन 5 की बिल्डिंग को design करना होता है तो वहां पे मैं रिडक्शन फैक्टर भी इंक्लूड करता हूँ। फिर मुझे सपोर्ट्स लगाने थे, मैंने सपोर्ट्स लगा दिया। अब आ जाते हैं लोडिंग में। तो लोडिंग में यहाँ पे सिस्मिक डेफिनेशन में जाएंगे, अपने IS वन एट नाइन थ्री को टू थाउजेंड सिक्सटीन के वर्जन को चूज कर लेना है। यहाँ पे जितने भी स्पेसिफिकेशंस है उसको यहाँ पे असाइन कर देना है। उसके बाद फाउंडेशन डेप्थ को चेंज करके 800 हंड्रेड mm कर देना है। उसके बाद हम लोग इसी बेसिस पे यहाँ पे जनरेट कर लेंगे और ऐड कर देंगे। तो मेरा आप देख सकते हो सिस्मिक डेफिनेशन कंप्लीटली यहाँ पे डिफाइन हो चुका है। नेक्स्ट मुझे लोड किस डिटेल में जाना है और यहाँ पे मैं चार लोड्स को डिफाइन करूंगा, S L X, S L Z, D L और एल एल, यानी कि डेड लोड और लाइव लोड। उसके बाद सेस्मिक लोड में मुझे बस उसको एक्स वाले को एक्स डायरेक्शन में लोड दे देना है, जेड वाले को जेड डायरेक्शन में लोड दे देना है, और डीएल में मुझे अलग अलग लोड्स देने होंगे, जैसे कि सेल्फ वेट हो गया हमारा। उसके बाद मुझे वॉल लोड का कैलकुलेशन करना होगा होगा। तो आप जानते हो कि मैंने ऑलरेडी एक एक्सेल शीट बना रखी है वॉल लोड के कैलकुलेशन के ऊपर। तो अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो आप मेरे चैनल पे सर्च कर सकते हो calculation of masonry wall load, और उसके बाद Civil Raja टाइप कर दीजिएगा, आपको यूट्यूब पे वो वीडियो मिल जाएगी। उसको एक्सेल शीट कैसे बनाते हैं वो आपको वहां पे सिखाया गया है। आप अपने लिए अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग एक्सेल शीट बना सकते हो। इससे काम काफी आसान हो जाता है। फ्यूचर में जब भी आपको लोड लगाना होता है तो आपको मैनुअली हर चीज कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, आप एक्सेल में वैल्यू पुट करेंगे और वहां से कैलकुलेशन हो जाएगा। तो एक्सेल का यूज जो है वो हम लोग एज अ स्ट्रक्चरल इंजीनियर काफी ज्यादा करते हैं। ओके, तो आपको वो भी थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए। बहुत बार यूज करते हैं लेकिन बहुत ज्यादा टफ तरीके से यूज नहीं करते हैं। हालांकि अगर आपको बहुत अच्छे से एक्सेल आता हो तो आप मैनुअल design भी कर सकते हो, जिससे कि आपको काफी ज्यादा इकोनॉमिकल रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं। अब आप देख सकते हो कि क्योंकि मेरा ग्राउंड फ्लोर गोडाउन होने वाला है तो वहां पे मैंने टेन इंचेस का वॉल का लोड दिया है। फर्स्ट फ्लोर भी मेरा गोडाउन होने वाला है, कंप्लीटली ओपन गोडाउन रहेगा, तो मैं बस फाइव इंचेस का वॉल बनाऊंगा, लेकिन सिर्फ चारों तरफ बनाऊंगा। उसके बाद वाला जो फ्लोर है वो मेरा रेसिडेंशियल बिल्डिंग होने वाला है, तो वहां पे मैं फाइव इंचेस का वॉल का लोड दूंगा, लेकिन वो दूंगा मैं हर एक वॉल को, बस स्टेयरकेस के वॉल को मैं दे दूंगा टेन इंचेस वॉल का लोड, और जहां पे बालकनी का पोर्शन है वहां पे मैं minus two kilo newton per metre का लोड अप्लाई करूंगा, जो कि पैरापेट वॉल का लोड होता है। आपको ये सारी चीजें मैं इतने अच्छे से डिफाइन करके इसीलिए बता रहा हूं ताकि जब भी आपको वॉल लोड वॉल को असाइन करना होगा, लोड को असाइन करना होगा, तो आपको ये समझ में आए कि कहाँ पे किस तरीके से लोड को हम लोग असाइन करते हैं। अगर आप इम्प्रॉपर कनेक्टिविटी को चेक करना चाहते हो तो वो भी यहाँ से चेक कर सकते हो, उसमें मॉडिफिकेशन करना चाहते हो कर सकते हो। हालांकि अगर आप नहीं भी करेंगे ये मॉडिफिकेशन तो ये कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, आपका जो रिजल्ट है वो बिल्कुल इससे अफेक्ट नहीं होता है। ओके, आई होप आपको यहाँ तक के स्टेप्स क्लियर हो रहे होंगे। उसके बाद आप देख सकते हो कि यहाँ पे आना है, कर्सर को सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद हम लोग अपने बाकी के लोड्स को असाइन करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। अगर आप रीनंबर करना चाहते हो चीजों को, यानी कि अपने नोड्स और बीम्स को रीनंबर करना चाहते हो, तो वो भी आपको staad Pro ऑप्शन देता है। हालांकि मैं यहाँ पे नहीं करने वाला, क्योंकि ये काम जो होता है ना एकदम फाइनल में करते हैं, एकदम लास्ट में करते हैं, क्योंकि एक बार आपने उसको रीनंबर कर दिया तो उसके बाद वो प्रोसेस रिवर्स नहीं हो सकता है, यानी कि आप वापस से आके फिर से वो प्रीवियस नंबर्स को ले नहीं पाओगे, तो आपको ध्यान से रीनंबरिंग करनी है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि सारे आउटर वॉल्स को मैंने सिलेक्ट कर लिया है और यहाँ पे मैं टेन इंचेस के वॉल को, वॉल का लोड दे दूंगा स्टेयर केस के अराउंड में। उसके बाद देख सकते हो कि इस फ्लोर पे भी सारे के सारे जो मेरे बीम्स हैं उस पे फाइव इंचेस वॉल का लोड मैंने दे दिया है, लेकिन सब जगह नहीं चाहिए तो वो कैसे एडिट करते हैं वो भी मैं आपको अभी थोड़ी देर में बता दूंगा। ओके, अभी आप देख सकते हो कि यहाँ पे टू इंचेस वॉल का लोड जो है सब जगह असाइन हो गया है और इस वाले बीम पे दो दो लोड असाइन हो जाएगा। तो उसको कैसे हटाते हैं वो भी समझते हैं। सबसे पहले हम लोग को लोड को सिलेक्ट कर लेना होता है, उसके बाद हम लोग बीम को सिलेक्ट करते हैं, उसको असाइन टू एडिट लिस्ट में चले जाते हैं, जिससे कि वो लिस्ट में हाईलाइट हो जाता है और वहां से जाके फिर उसको बस अनचेक कर देना होता है, लाइक दिस वन। और जैसे आप अनचेक करोगे वहां से लोड जो है वो रिमूव हो जाएगा। तो ये बहुत ही अच्छा तरीका है। अब बार बार आपको उस बीम के नंबर को चेक करके उसको ध्यान में रख के कहीं कॉपी पर लिख के ये सारी चीजें करने की जरूरत नहीं पड़ती है। पिछले वाले वीडियोज में मैंने उसको लिखा था और ऐसा करता था, लेकिन अभी मुझे पता चला कि असाइन टू एडिट लिस्ट का यूज क्या है एंड उसका काफी अच्छा यूज है एंड जिससे कि मेरा काफी ज्यादा टाइम सेव हो गया। अदरवाइज मुझे क्या करना होता है, हर एक बीम को पिक करना होता था, उसके बीम नंबर्स को लिखता था मैं, उसके बाद एडिट लिस्ट से जाके उसको अनचेक करता था ताकि वो प्रॉपर लोडिंग हो सके। लेकिन अभी मुझे इतना कुछ नहीं करना पड़ता। तो ये इन्फॉर्मेशन भी I guess आप में से काफी लोग के लिए काफी यूजफुल रही होगी। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, दैट्स ऑल। एंड um, अभी हम लोग क्या करते हैं, प्रॉपर लोडिंग को असाइन कर लेते हैं, जहाँ पे जिस तरीके की लोडिंग चाहिए। जैसे कि यहाँ से मुझे टेन इंचेस वॉल का लोड जो है हटा देना है, ओके तो सॉरी फाइव इंचेस का लोड हटा देना है और मुझे वहां पे रखना क्या है, बस हम लोग को टू इंचेस वॉल का ही लोड यूज करना है, सॉरी माइनस टू किलोमीटर पर मीटर का लोड यूज करना है, जो कि पैरापेट वॉल का लोड होता है। कभी कभी थोड़ा सा गलत निकल जाता है, सॉरी फॉर दैट। ओके तो गाइज अगर आपको मेरी प्रोफेशनल training को ज्वाइन करना है तो आप वो कर सकते हो। आपको बस आ, मेरे दिए गए नंबर पे लाइक कॉल कर देना है, जो कि है eight four three three two four eight eight six four. ये नंबर आपको हमारे यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी अपने लाइव लोड को लगा दिया है। अब बारी है कि load combination को जनरेट कर लिया जाए और हर एक कॉम्बिनेशन को मैनुअली लिखने की जरूरत नहीं है, आप ऑटो load combination से भी काम कर सकते हो, उससे बहुत ज्यादा रिजल्ट से फर्क नहीं आता है। पहले मैं क्या करता था कि हर एक लोड का कॉम्बिनेशन जो I S code में दिया गया है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे load combination बनाता था, जिसमें टाइम भी लगता था, लेकिन उसके जो रिजल्ट्स आते हैं एंड ऑटो जनरेटेड लोड्स के जो रिजल्ट आते हैं, तो फाइनल रिजल्ट्स में यहाँ पे कॉम्बिनेशन ज्यादा देखने को मिलते हैं, लेकिन रिजल्ट्स हम लोग का ऑलमोस्ट सेम ही होता है, तो उसको आ, उससे कोई खास फर्क पड़ता नहीं है। और अभी आप देख सकते हो कि मैंने क्या किया है कि जो भी मेरे डेड लोड है एंड लाइव लोड है उसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और अपने सेस्मिक लोड में असाइन कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने स्लैब का सेल्फ वेट है कैलकुलेट नहीं किया है, तो वो इसलिए नहीं किया है क्योंकि यहाँ पे मैंने स्लैब को मॉडल किया हुआ है और मॉडल करने के कारण यहाँ पे सेल्फ वेट जब मैं कैलकुलेट करूंगा, अपना ग्रेड असाइन कर दूंगा, रेनफोर्समेंट असाइन कर दूंगा, तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली वो लोड ले लेगा। इसीलिए मैंने अलग से नहीं लिया। अदरवाइज आपको अगर आपने स्लैब नहीं मॉडल किया है तो आपको अपने स्लैब का भी जो सेल्फ वेट है उसको यहाँ पे डेड लोड में असाइन करना होता है और उसको as a area load assign करना होता है, वह बात है आपको ध्यान रखनी चाहिए। उसके बाद हम लोग पैरामीटर्स को सिलेक्ट कर लेंगे, सारे पैरामीटर्स को डिफाइन कर देंगे। जैसे कि क्लियर कवर मैं 40 एम एम लूंगा कॉलम के लिए, 30 एम एम ले लूंगा अपने बीम के लिए। उसके बाद तो आप जानते ही हो कि एफ सी जो है वो एम ट्वेंटी फाइव या एम ट्वेंटी जो भी आप ग्रेड यूज करना चाहते हो, और एफ वाई जो है मिनिमम एफ ई फाइव हंड्रेड आपको यूज करना है। अगर आप जिंदल या टाटा के स्टील को यूज कर रहे हो तो आप उसको एफ ई फाइव फिफ्टी का भी यूज कर सकते हैं, सिक्स हंड्रेड का भी अवेलेबल है वो भी यूज कर सकते हैं। उसके बाद आपको आ, सब जो वैल्यूज हैं उनको जहां जहां रिक्वायरमेंट है वहां पे असाइन कर देना है। मैक्सिमम चीजें असाइन टू व्यू से काम में आ जाती हैं। जो चीजें सिर्फ बीम में असाइन करनी है वहाँ पे बीम्स को सिलेक्ट कर लेना है, जो चीजें सिर्फ कॉलम में असाइन करनी है उसको सिर्फ कॉलम्स को सिलेक्ट कर लेना है। Otherwise assign to view is the best option, आप सिंपली वहां से कर सकते हो। अच्छा, इसमें मैं एक वैल्यू को अभी यहाँ पे असाइन नहीं कर रहा हूँ जो कि एन एस एच वैल्यू होगा, जिसके कारण मेरे पास मॉडल में वार्निंग आएगी, दैट I know, क्योंकि यहाँ पे कुछ जो बीम्स है वो थ्री फीट के बीम्स हैं एंड उसका लेंथ टू डेप्थ रेशियो में वो फेल होने वाला है। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे ट्वेंटी सेवन वार्निंग्स जो है आ गई है। मैं वार्निंग्स को दिखा देता हूँ। Length to depth ratio of the member is less than two point five. तो इसको अवॉइड करने के लिए हम लोग ई एन एस एच वैल्यू को वन कर देते हैं, जिसके लिए मुझे क्या करना होता है, अगेन अपने लाइक design में जाके यहाँ पे सिलेक्ट पैरामीटर्स में पहले सिलेक्ट करूंगा। ओके ओके यहाँ पे I S one eight hundred selected था तो उसको I S four fifty six यानी कंक्रीट का कोड सिलेक्ट कर लेना है। वहां पे जाके मुझे ई एन एस एच वन को असाइन कर देना है, जिसको असाइन करने के लिए मैं सिंपली क्या करूंगा, अपने जो बीम्स हैं जो मुझे पता है कि जिसका लेंथ बहुत कम है और वो लेंथ डेप्थ रेशियो में फेल हो रहा है, वहां पे जाके मैं उसको सिलेक्ट कर लूंगा और सारे बीम्स को सिलेक्ट करने के बाद उसको एन एस एच वैल्यू को वन कर दूंगा। ये कोड के अकॉर्डिंग ही किया जा रहा है, कहाँ पे ये कोड में वैल्यू है ये मैंने लास्ट में बताया था लास्ट वीडियो में। तो उसके लिए आप प्रोजेक्ट थर्टी का जो STAAD Pro का design है उसको देखिएगा, वहां से आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। उसमें मैंने क्लॉज नंबर बताया हुआ है, राइट नाउ मुझे याद नहीं है, मुझे बस वैल्यू याद है, इसलिए मैं डायरेक्टली यहाँ पे काम कर ले रहा हूँ। I guess वो ट्वेंटी फोर पॉइंट समथिंग क्लॉज में है कि एन एस एच वैल्यू को किस तरीके से हम लोग को असाइन करना होता है, क्यों इसको हम वन कर सकते हैं। ओके, इसके बाद जब आप एन एस एच वैल्यू को चेंज करने के बाद आपको command file में जाके उसको ढंग से प्लेस कर देते हो तो आपका <laughs> AutoCAD एक बार, सॉरी STAAD Pro एक बार बंद हो जाता है और उसको हम लोग को फिर से रीस्टार्ट करना होता है, लेकिन कोई बात नहीं है, यहाँ पे रीस्टार्ट आराम से हो जाता है। आपका फाइल जो है वो सेव रहेगा, तो उसके लिए टेंशन मत लीजिएगा। आपके वार्निंग सभी चले जाने चाहिए, देखिए सारे वार्निंग्स चले गए हैं। उसके बाद आगे का जो काम है वो हम लोग आरसीडीसी में करेंगे, लेकिन अगर आप रिजल्ट्स को चेक करना चाहते हो तो हर एक बीम या और कॉलम पे आप सिंपली डबल क्लिक करके चेक कर सकते हो कि आपके रिजल्ट्स किस तरीके से आने वाले हैं। तो गाइज आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर यस तो आप सिंपली जाके लाइक इस वीडियो को Like कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए, हमारे चैनल Civil Raja को सब्सक्राइब कीजिए एंड प्रोफेशनल training के लिए या फिर बिल्डिंग कंसल्टेंसी सर्विसेज के लिए eight four three three two four eight eight six four पे कॉल या WhatsApp कीजिए। I will wait for your call. Till then take care, bye bye, keep learning. Thank you guys.